मीराबाई के पद NEP 3rdsem bca के छात्रों के लिए रखा गया है। इसका सारांश यहाँ पर समझाने का प्रयास किया जा रहा है। मध्यकालीन कृष्ण भक्ति काव्यधारा की श्रेष्ठ कवयित्री मीराबाई का जन्म राजस्थान में मेड़ता के पास कुड़की नामक स्थान में हुआ था। प्रस्तुत पदों में मीराबाई जी ने कृष्ण को अपना प्रियतम माना है। दर्द और भावों की अत्यंत तीव्रता मीराबाई के काव्य की विशेषता है। आपने अपने ऊपर होने वाले अनाचारों का भी परिचय दिया है। मीराबाई की भक्ति दैन्य एवं माधुर्य भाव की है। पद इस प्रकार है। बसो मोरे नैनन में नंदलाल, मोहिनी मूर्ति सांवरी सूरती नैन बने बिसाल। अधर सुधारस मुरली राजती उर वैजयंती माल। क्षुद्र घंटिका कटी तट शोभित नूपुर सबद रसाल। मीरा प्रभु संतन सुखदाई भक्त वत्सल गोपाल। इसका सार है, मीराबाई इस पद में श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का वर्णन करती है और प्रार्थना करती है कि वे सदा उनकी आंखों में बसे रहे। मीराबाई श्री कृष्ण से कहते हैं कि हे नंद के प्यारे पुत्र, मेरे नयनों में आप निरंतर निवास करो। हे प्रभु, तुम्हारी अत्यंत मोहक मूर्ति है, सावला रूप है, आपके नेत्र विशाल बने हुए हैं। तुम्हारे अधरों पर अमृत बरसाने वाली मुरली विराजमान है। छाती पर वैजयंती माला फैली हुई है। कमर पर करधनी के छोटे छोटे घुंघरू शोभित है। पैरों में नूपुर की मधुर ध्वनि निकल रही है। इस प्रकार के अनुपम सौंदर्य वाले मीरा के प्रभु गोपाल अपने भक्तों पर वात्सल्य बरसाते हैं और संतों को सुख देते हैं। अगली पंक्ति इस तरह है। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। छांडी दई कुलकानी कहाँ करी है कोई। संतन डिग बैठी बैठी लोक लाज खोई। अंसुवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई। अब तो बात फैल गई होनी होय सो होई। भगत देखी राजी हुई जगत देखी रोई। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही।
मीराबाई भगवान कृष्ण को अपना पति मानती है और उससे संसार सागर से उद्धार करने की प्रार्थना करती है। मीराबाई कहती है कि मेरे लिए गिरधर गोपाल को छोड़कर दूसरा कोई नहीं है। जिसके सिर पर मोर के पंखों का बना मुकुट है, वही मेरा पति है। मैंने कुल मर्यादा पूर्णतः छोड़ दी है। कोई मेरा क्या करेगा? इसका अर्थ मुझे किसी का भय नहीं है। मैंने लगातार संतों के साथ बैठकर लोक लज्जा छोड़ दी है। आंसुओं के पानी से सींच कर प्रेम की लता को बड़ा किया है। मेरा कुल गौरव और लोक लज्जा छोड़ देना, गिरधर गोपाल को पति के रूप में वर्ण करना, ये सारी बातें सब जगह फैल गई है। जो होना है सो हो गया। अब तो मैं भक्ति को देखकर प्रसन्न होती हूँ और जगत के रवैये देखकर दुखी होती हूँ। हे प्रियतम गिरिधर, मैं तेरी दासी हूँ, मुझे संसार सागर के पार पहुँचाओ। अगली पंक्ति में, माई री मैं तो गोविंद लियो मोल, कोई कहे चाने कोई कहे चौड़े, लियो री बजता ढोल। कोई कहे मुहंगो कोई कहे सुहंगो, लियो री तराजू तोल। कोई कहे करो कोई कहो गोरो, लियो री अमोलिक मोल। याही को सब लोग जानत है, लियो रे आँखी खोल। मीरा को प्रभु दर्शन दीजियो, पूरब जन्म को खोल। सारांश है इसका। अपनी सखी को संबोधित करते हुए मीराबाई कहती है कि अंत में मैंने गोविंद को वश में कर लिया है। कोई कहते हैं कि वे छिपे छिपे अर्थात गुप्त रूप से मिलते हैं, तो कोई कहते हैं वे प्रकट रूप से ही मिलते हैं। मैंने तो उन्हें ढोल बजाते हुए मोल लिया है। कोई कहते हैं कि वे महंगे में मिलते हैं, तो कोई कहते हैं कि वे सस्ते में मिलते हैं, लेकिन मैंने उन्हें तराजू में तोल कर मोल लिया है। कोई कहते हैं कि वे काले हैं और कोई कहते हैं कि वो गोरे हैं। जो भी हो, मैंने अमूल्य मूल्य में, अर्थात जिसका मूल्य आंका न जा सकता है, उतने मूल्य में ले लिया है। इसी को सब लोग जानते हैं कि मैंने उन्हें आंखें खोल कर अर्थात अच्छी तरह परख कर ले लिया है। मीरा को प्रभु ने दर्शन दिए हैं, ऐसा उन्होंने मीरा के पूर्व जन्म में वचन के कारण दिया है। अगली पंक्ति है, पग घुंघरू बाँध नाची रे, मैं तो अपने नारायण की आप ही हो गई दासी रे। लोग कहै मीरा भई बाबरी, न्यात कहै कुलनासी रे। विष का प्याला राणा जी भोजिया, पीवत मीरा हाँसी रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, सहज मिले अविनाशी रे। इसका सार है, श्री कृष्ण के दर्शन से आनंद विभोर होकर मीरा जब नाच उठती है तो वह कहती है कि पैरों में घुंघरू बाँध कर मैं नाच उठी। मैं तो अपने आप ही नारायण की दासी बन गई। मुझे लोग पगली कहते हैं और मेरे सभी जाति वाले मुझे कुल की मर्यादा करने वाली कहते हैं। राणा ने विष का प्याला भेजा तो मैंने उसे हँसते हुए पी लिया। मीरा के प्रभु गिरधर अर्थात श्री कृष्ण बड़े चतुर हैं। वे अविनाशी है अर्थात नाश न होने वाले हैं। मुझे सरलता से मिल गए हैं। ऐसा अपनी भावनाओं को मीराबाई इस तरह प्रस्तुत करती है।